हेलो स्टूडेंट्स, मैं सच्चिदानंद पांडे आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel self study help में। आज हम लोग पढ़ रहे थे Class 7 की new Longman New Longman vistas, जो बुक है वो है New Longman vistas. तो इसके मैंने धीरे धीरे लगभग एक से लेकर और पांच चैप्टर की एक्सप्लेनेशन मैंने कर दी थी, ठीक है। बीच में मैं फिर थोड़ा सा बिजी हो गया था, अब फिर मेरे पास टाइम है तो मैं इसके हिस्ट्री के चैप्टर नंबर टेन टेन जो है उसका मैं एक्सप्लेनेशन करने जा रहा हूँ। नाम आपके सामने है, rise of autonomous states in eighteen century. तो ये new New Longman vistas book की जो हिस्ट्री की जो टेंथ चैप्टर है, rise of autonomous states in the eighteen century, आज इसको हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं, एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। सबसे पहला हेडिंग जो इसका है वो लिखा हुआ है यहाँ पे, आप देख सकते हैं, crisis in the Mughal empire, ठीक है। मुगल एम्पायर की जो क्राइसिस थी, क्राइसिस का मतलब आप लोग जानते ही हैं। एक चीज़ और आप लोग जान लीजिए जो आपको लेकर आप लोग के लिए जानना जरूरी है, Rise of autonomous states. तो स्टेट क्या होता है? स्टेट की हिंदी होती है राज्य। जैसे आपका यूपी है, महाराष्ट्र है, बिहार है, ठीक है, तो उसको स्टेट्स कहते हैं। उस ज़माने में भी स्टेट्स हुआ करते थे, ठीक है। ये ये आपकी स्टोरी एटीन सेंचुरी की है। एटीन सेंचुरी का मतलब हुआ कि सेवनटीन हंड्रेड ज़ीरो वन से लेकर के सेवनटीन नाइन्टी नाइन तक का जो टाइम है, नाइन्टी नाइन ईयर का, या कह सके तो हंड्रेड ईयर का, उसको हम लोग कहते हैं सेंचुरी। तो एटीन सेंचुरी कहने का मतलब हुआ कि सेवनटीन जीरो वन से लेकर के सेवनटीन नाइन्टी नाइन तक का टाइम वो कवर करता है। और ऑटोनोमस का मतलब क्या हुआ? Free, not in any boundation. Autonomous का मतलब है कि वो फ्री रहे, उस पर किसी का बाउंडेशन ना रहे, ठीक है, मतलब फ्री स्टेट होते हैं, ये अपनी मर्जी के मालिक होते हैं। अब आते हैं पहली हेडिंग पे जो मैंने शुरू किया था, क्राइसिस इन द, ठीक है, crisis in the Mughal empire. तो क्राइसिस का मतलब आप जानते ही हैं, उसको तो बताने की बताने की ज़रूरत है नहीं। तो मुग़ल एम्पायर एक टाइम बहुत पावरफुल था और दिल्ली से जो शुरुआत हुई थी बाबर के टाइम में, ठीक है, वो हुमायूं, अकबर, शहंशाह, जहांगीर तक होते होते और औरंगज़ेब तक आते आते पूरे इंडिया पे उनका कब्जा हो गया था। कुछ स्टेट्स में कब्जा नहीं भी हुआ था, ठीक है, लेकिन सेवेंटी परसेंट इंडिया को उन्होंने क्या कर लिया था, ऑक्यूपाई कर लिया था, ठीक है। सेवेंटी परसेंट इंडिया को उन्होंने ऑक्यूपाई कर लिया था। तो जब ऑक्यूपाई कर लिया था, ठीक है, तो होता क्या था कि सपोज कर लीजिए कि एक मुग़ल एम्पायर है, तो तब बहुत बड़ा बड़ा बहुत बड़ा मुग़ल एम्पायर था। तो छोटे छोटे जो राजा थे ये उन पर अटैक करते थे और किसी छोटे राजा को जीत लिया। सपोज कर लीजिए कि कोई छोटा स्मॉल डिस्ट्रिक्ट है, उसको जीत लिया, तो फिर वो, वो राजा मुग़ल के अंडर हो जाता था और मुग़ल जो एम्परर होते थे उनको अपना एम्परर या किंग या सम्राट जो है कि मान लेता था। तो ऐसे छोटे छोटे जो राजा थे, छोटे छोटे जो राज्य थे, स्टेट्स थे, उनको जीत के अपने में मुग़ल मिलाते चले गए और देखते देखते मुग़ल एम्पायर इंडिया का सबसे बड़ा एम्पायर बन गया। लेकिन ये राजा फ़िलहाल तो उस टाइम हार गए थे और इनके पास कोई ऑप्शन नहीं था, इनको अपनी जान बचानी थी, इनको अपनी लोगों की जान, अपनी स्टेट्स की जान बचानी थी, तो ये मुग़ल के अंडर हो गए। लेकिन इनके मन में कहीं ना कहीं बदले की भावना ज़रूर थी। तो ये सोचते रहते थे कि कब जो है कि मुग़ल एम्पायर थोड़ा सा कमज़ोर पड़े और कम इनसे हम अपना राज्य वापस छीन लें, क्योंकि उन्होंने लड़ाई लड़के और ज़बरदस्ती हमारे ऊपर कब्जा किया था, तो वो हम वापस ले लें। ये टाइम आ गया। और ये टाइम क्यों आया? दो बहुत बड़ी इंसिडेंट्स हुई, छोटी छोटी दो बड़ी घटनाएं हुई, तो उसके वजह से आया। तो जो पहली घटना क्या थी, पहली घटना थी आपकी invasion of Ahmad Shah, invasion of Nadir Shah, और दूसरी जो घटना थी वो थी invasion of Ahmad Shah Abdali. Nadir Shah का अटैक और दूसरी घटना अहमद शाह अब्दाली का अटैक। तो आइए सबसे पहली घटना के बारे में हम लोग देखते हैं, इन्वेजन ऑफ नादिर शाह। ठीक है, ये आपकी हेडिंग भी है, अगली हेडिंग आपकी यही है, इन्वेजन ऑफ नादिर शाह। तो ये नादिर शाह कौन था सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए। ये ईरान, ठीक है, आज आजकल जो ईरान है, कभी वो पर्शिया हुआ करता था, तो ये एक ईरान का जो है कि सम्राट, ईरान का राजा था। इसने 1741 से लेकर के और 1761 तक टोटल पांच बार इसने इंडिया पे अटैक किया, इन्वेट किया, अटैक किया। तो इनके अटैक करने का जो मेन रीज़न था वो इंडिया पे राज करना नहीं था, यहाँ के स्टेट्स को जीत करके और यहाँ का सम्राट बनना नहीं था। उस टाइम इंडिया काफ़ी रिच हुआ करता था, आपका कंट्री काफ़ी रिच हुआ करता था, सोने चांदी धन धान्य हर चीज़ें यहाँ पे थी। तो इनको अपने सैनिक अभियानों के लिए, ठीक है, अपनी सेना को मेंटेन करने के लिए बहुत ज़्यादा रुपया पैसे की ज़रूरत पड़ती थी, हथियार वगैरह के लिए रुपया पैसे की ज़रूरत पड़ती थी। तो इसका जो कि मेन ऑब्जेक्टिव था इंडिया को अटैक करना, छोटे छोटे जो बॉर्डर्स के जो स्टेट्स थे उनको अटैक करना, ताकि यहाँ से पैसा वगैरह धन वगैरह लूट करके ले जाया जा सके। तो इसी सीरीज में इसने एक अटैक जो है कि दिल्ली पर भी किया था। तो उस उस टाइम जो दिल्ली थी वो मुग़ल एम्पायर की कैपिटल थी, राजधानी थी, ठीक है। उसने अटैक किया और अटैक बड़ा भयंकर किया। उस टाइम का जो मुग़ल एम्परर था वो उतना पावरफुल नहीं था कि नादिर शाह के आर्मी का या सेना का मुकाबला कर सके।
तो पूरी दिल्ली की गलियाँ खून से पट गईं और काफ़ी लोग मारे गए और मुग़ल एम्पायर को बहुत झटका लगा, क्योंकि नादिर शाह जब यहाँ से वापस गया तो बहुत सारी संपत्ति, ठीक है, बहुत सारा प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी भी कह सकते हैं, बहुत सारा ये सिक्के वगैरह, बहुत सारा पैसा यहाँ पे वो लेकर के गया और साथ ही में तख्ते ताउस भी लेकर के गया जिस पे मुग़ल एम्परर शाहजहाँ बैठा करता था, ठीक है। बहुत ही महंगा था वो, बहुत ही इम्पोर्टेंट का था, बहुत ही एक शान की बात थी, वो उसको लेकर के चला गया। तो पहली घटना तो ये थी। पहला
रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा के सब्सक्राइब करिए चैनल, उसके बाद से नोटिफिकेशन ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। सेकंड जो घटना थी, सेकंड जो इंसिडेंट थी वो ये थी कि एक अफ़गानिस्तान का एक शासक था, ठीक है, अब अहमद शाह अब्दाली। तो अहमद शाह अब्दाली ने भी 1761 में अटैक किया था। तो 61 में तो अटैक किया ही था उसके, लेकिन उससे पहले भी उसने 1748 से लेकर के 1761 तक लगभग उसने 5 टाइम अटैक किया। और इसके भी अटैक करने का जो ऑब्जेक्शन था या जो उद्देश्य था, तो जो ऑब्जेक्ट था, ठीक है, वो क्या था, तो इंडिया से क्या था कि पैसे लूटना था, लूट मार करना था, पैसा लूटना था इंडिया से, ये उसका मेन ऑब्जेक्टिव था। तो इसने लगभग 5 टाइम अटैक्स किए और बहुत सारे रुपया पैसा लूट करके ले गया, ठीक है। इतना पैसा लूट करके ले गया कि इसको जो है कि अपने स्टेट में 3 इयर्स तक, 3 साल तक इसको टैक्स नहीं लेना पड़ा। कहने वाले ये भी कहते हैं कि बहुत सारा वो संपत्ति लूट करके ले गया और तमाम बातें हैं, तमाम प्रकार की बातें हैं, ठीक है। लगभग 70 करोड़ के आसपास वो लूट के ले गया था पाँचों टाइम में, एक टाइम में नहीं, 5 बार में। तो इसने क्या किया कि ये जब अटैक करता था तो उससे भी जो है कि जो मुग़ल सम्राट, मुग़ल एम्पायर जो था, जब पूरा जब मुग़ल एम्पायर के कब्जे में था तो कहीं भी अटैक करेगा तो मुग़ल एम्पायर पे ही वो अटैक माना जाएगा, ठीक है। उससे भी ये चीज़ें जो है कि मुग़ल एम्पायर जो था वो कमज़ोर हुआ, ठीक है। और पानीपत की लड़ाई जो थर्ड वार थी पानीपत की 1761 में जो हुई थी, ठीक है, उसके बाद उस लड़ाई के बाद से जब मराठे हार गए, एक्चुअली इसको अटैक करने के लिए 1761 में मराठों पे अटैक करने के लिए मुग़ल सम्राट नहीं बुलाया था, क्योंकि मराठा जो थे उस टाइम बहुत पावरफुल थे और मुग़ल एम्पायर से भी पावरफुल हो गए थे, ठीक है। औरंगजेब जब तक जीवित था तब तक शिवाजी उसे टक्कर ले रहे थे और औरंगजेब के रहते शिवाजी ने कई किले जीत लिए थे और स्वराज्य की जो पताका थी उन्होंने वो फहरा दी थी, ठीक है। शिवाजी ने अपने राज्य को स्वतंत्र घोषित कर लिया था, फ्री स्टेट घोषित कर लिया था। औरंगजेब जब मर गया उसके बाद से मराठे और भी, और भी पावरफुल हुए। जब मराठों में पेशवा सिस्टम आ गया और जब पेशवा राज करने लगे, ठीक है, पेशवा मीन्स एक सेनापति का पद था। जब वो राज करने लगे तो वो बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गए। तो फिर वो मुग़लों से टैक्स लेने लगे, मुग़लों पे अपना कंट्रोल करने लगे। मुग़ल सम्राट जो उस समय था वो मराठों के खिलाफ खड़ा होने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। तो मुग़ल सम्राट जो था उसने अहमद शाह अब्दाली को बुलाया, ठीक है, और दो तीन स्टेट एक हो गए और एक होकर के मराठों पे अटैक किया गया। पानीपत की जो थर्ड वार थी, तो अब अब्दाली की सेना पचास हज़ार की थी, लेकिन जो अवध का नवाब था, ठीक है, और जो मुग़ल सम्राट था, ये तीनों मिल गए तो देखते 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 उसकी सेना दो लाख की हो गई, टू लैक्स की हो गई। और जो मराठे थे, वो मराठे जो है कि महाराष्ट्र के थे, तो वो गर्म जलवायु के थे, वहाँ बहुत ज़्यादा ठंडी नहीं पड़ती थी। लेकिन जब वो यूपी में आए थे, ठीक है, जब वो यूपी में आए या जब वो उत्तर भारत में आए, ठीक है, यूपी में कहा मैंने, जब वो नॉर्थ इंडिया उत्तर भारत में आए, पानीपत आपका हरियाणा में है, तो इधर ठंडी बहुत ज़्यादा पड़ती थी, ठीक है, तो वो मौसम भी उनके लिए अनुकूल नहीं था और वो सेना में कम पड़ गए, संख्या में वो कम पड़ गए, तो मराठों की हार हुई। मराठे जब हार गए तो मुग़लों ने चैन चैन की सांस ली, मुग़लों ने अपना बदला पूरा किया और इस अहमद शाह अब्दाली ने शाह आलम सेकेंड को मुग़ल सम्राट घोषित करके फिर वह वापस चला गया। अब्दाली को भी जो है कि इस युद्ध में बहुत ही नुकसान उठाना पड़ा था। उसके बाद उसने दोबारा पलट करके इंडिया पे अटैक नहीं किया। उस युद्ध में उसकी भी बहुत बुरी तरह से हानि हुई थी, उसको भी बहुत सारा नुकसान पहुंचा था, लेकिन मराठों को ज़्यादा नुकसान पहुंचा था। मराठा जो पावर था उसके बाद से धीरे धीरे क्षरण होने लगा, धीरे धीरे ख़त्म होने लगा और धीरे धीरे वो एकदम डाउन हो गया। और बाद में अंग्रेज़ों ने उन पर भी कब्जा कर लिया और बाद में अंग्रेज़ों ने लगभग पूरे इंडिया पे कब्जा कर लिया, ठीक है। चलिए इसके बाद देखते हैं क्या है, ये मैप में भी आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद से एक चीज़ यहाँ बताया हुआ है, जागीरदारी क्राइसिस। मुग़ल जो सिस्टम था, ठीक है, जो मुग़ल सिस्टम था राज करने का, शासन करने का, जो मुग़ल सेना का जो सिस्टम था, उसमें यह था कि ये लोग जागीरदार बनाते थे और एक मनसबदार बनाते थे। जागीरदार का मतलब ये था कि कोई अगर इनका सेनापति था या जो भी प्रोमिनेंट पद पे था तो उसको एक जागीर जागीर दे दी, यानी ज़मीन का कुछ हिस्सा दे दिया। सपोज कर लीजिए कि दो गांव, तीन गांव, चार गांव, फाइव विलेज, सेवन विलेज दे दिए और वो उसके जागीरदार हो गए, मालिक हो गए। तो उस four five four village, five village, three village का जितना भी टैक्स होता था वो ये लोग वसूलते थे, यानी उस ग्रुप के गांव के विलेज के ये मालिक होते थे जागीरदार। और ये रिपोर्ट किसको करते थे तो मुग़ल सम्राट को रिपोर्ट करते थे। फिर एक और व्यवस्था थी जिसको मनसबदार व्यवस्था कहा जाता था। मनसब मनसबदारी में क्या होता था कि मनसबदारी में ये, ये लोग सेनापति होते थे बेसिकली।
तो इनको घोड़े रखने की, सैनिक रखने की इजाज़त होती थी। जो जितना ज़्यादा सैनिक रहता था, जितना ज़्यादा जिसके पास घोड़ा होता था, जितना ज़्यादा जिसके पास उसमें दमखम दिखाता था, उसको उतना बड़ा मनसबदार मान लिया जाता था। ठीक है, और मनसबदार होना मुग़ल सिस्टम में, मुग़ल वंश में, मुग़ल शासन में बहुत रेस्पेक्ट या प्रतिष्ठा की बात मानी जाती थी। ठीक है, तो ये जितने मनसबदार थे ये सब अपने आप में पावरफुल थे, क्योंकि ये सेनापति थे, इनके कमांड में सेना रहती थी, इनके कमांड में लोग रहते थे। ये जो जितने मनसबदार थे, ठीक है, या जो भी स्टेट में अपॉइंट किए गए थे ये मुगल मुग़ल सम्राट के द्वारा, मुग़लों के द्वारा, जब इन्होंने देखा कि जो मुग़ल एम्पायर था वो दरक रहा है, मुग़ल एम्पायर अब धीरे धीरे सिकुड़ रहा है, ठीक है, मुग़ल जो सम्राट हैं अब कमज़ोर हो चुके हैं, तो इन सब के मन में ये बात आई कि हम इनकी इनकी गुलामी क्यों करें, हम इनकी जी हजूरी क्यों करें, हम इनके अंडर क्यों रहें, हम अपना एक अलग स्टेट क्यों नहीं बना लें जिसके हम मालिक रहें, हमारी एक अपनी अलग आर्मी हो, अपनी अलग सेना हो, हमारा रूल रेगुलेशन सब अलग हो, हमारा नियम कानून सब अलग हो, हमको रुपया पैसे के लिए इनके सामने हाथ ना फैलाना पड़े, हम खुद राजा हो जाएं, हम खुद शासक बन जाएं, हम खुद रूलर हो जाएं। तो ये जब एम्बिशन इनके मन में जाएगी तो धीरे धीरे जितने भाई सपोज कर लीजिए कि सबसे पहले मुग़ल बाबर आया, मुग़लों में पहला राजा था, उसने जो है कि दिल्ली पे कब्जा किया, दिल्ली का बना, तो धीरे धीरे वो उसने कब्जा किया ना, हरियाणा पे अटैक किया, गुजरात पे अटैक किया, पंजाब पे अटैक किया, बंगाल की तरफ बढ़ा। बाबर ने सब अटैक नहीं किया, उनकी जो संतानें थीं, उनकी इनको जो डायनेस्टी चली, बाबर के बाद हुमायूं, हुमायूं के बाद जो अकबर, शाहजहाँ, औरंगजेब, ये जितने मुग़ल सम्राट के राजा होते गए, सम्राट होते गए, इन सब ने एक के बाद एक स्टेट पे कब्जा किया था। गुजरात पे किया, गुजरात का राजा हार गया, उसको अपने स्टेट में मिला लिया, ठीक है। तो जितने स्टेट वाले राजा हारे थे, ठीक है, मेवाड़ पे कब्जा किया, ठीक है, उसके बाद से फिर जयपुर पे कब्जा किया, जितने ये छोटे छोटे राज राजघराने थे, छोटे छोटे स्टेट थे, इनकी अपनी अलग अलग आर्मी होती थी, इनके अपने राजा होते थे, इनके अपने प्रजा होती थी, इन सब पे अटैक करके वो जीत लिया था। तो वो भी सब तो मन में बदला लेने की भावना जगाए हुए थे कि कब ये कमज़ोर पड़े। भाई भाई मुग़ल पावरफुल थे तो सब दब के रहते थे, उनकी जी हजूरी करते थे, मजबूरी था उनके अंडर रहना। लेकिन जब मुग़ल सम्राट कमज़ोर होने लगा तो इन सबको एक चांस मिला कि भाई हमको अलग होने का, जो पुराना इनका राज्य था, जो पुराना इनका गौरव था, उसको वापस लाने का इनको चांस मिला। तो धीरे धीरे बीदर का एरिया हुआ, बीजापुर की राजशाही हुई, ठीक है, बंगाल हो गया, फिर आपका इधर मारा जो महाराष्ट्र का जो इलाका था, ठीक है, मराठे हो गए। धीरे धीरे सब ने फिर उस हैदराबाद हो गया उधर, ये जितने सारे स्टेट्स थे सबने क्या किया, अपना अपना झंडा बरदार चुना और धीरे धीरे सब मुग़ल मुग़ल सम्राट के चुंगल से आज़ाद हो जाए, आज़ाद हो गए। जब आज़ाद हुए तो ये खुद एक पावर हो गए। ये पहले से ही पावर थे, ये पहले से ही स्टेट थे, पहले से पावरफुल स्टेट थे, लेकिन मुग़लों ने इन पे ज़बरदस्ती जीत करके कब्जा कर लिया था। लेकिन जब वो मुग़ल कमज़ोर पड़ गए, मुग़लों की सेना में जब फूट पड़ गई, तो ये धीरे धीरे अपने क्या किए, इन्होंने अपना अलग बनाया। तो इन अलग बनाने वालों में कौन थे? मुर्शिद कुली खां था, ठीक है, ये बंगाल का जो कि कंट्रोलर था, इसने अपना अलग बना लिया, ये बंगाल का नवाब बन गया। पहले ये मुग़ल सम्राट का ऑफिसर था, अपॉइंट किया हुआ, अब ये इसने खुद को नवाब घोषित कर लिया। और अवध जो था, अवध का मतलब आपको लखनऊ से लेकर के और पूर्वांचल का जो इलाका है तब अवध कहा जाता था, ठीक है। तो सादात खां बरहानुल मुल्क, सादत खां जो था, ठीक है, इसने जो है कि अवध को अलग स्टेट घोषित कर लिया, वो उसका नवाब बन बैठा। तो स्टूडेंट्स अगली बात हम करेंगे राजपूतों की। तो जो राजपूत थे, ठीक है, वो Eighteenth सेंचुरी के आसपास जब औरंगजेब की डेथ हो गई तो औरंगजेब ने राजस्थान, आज का जो राजस्थान है उसके एरिया में, ठीक है, औरंगजेब से भी पहले जो मुग़ल सम्राट हुए थे, जैसे अकबर हुआ, फिर शाहजहाँ हुआ, ठीक है, और जितने भी हुए थे, उनके टाइम में हर राजा ने, हर सम्राट ने, हर मुग़ल एम्परर ने कुछ न कुछ अपना बाउंड्री बढ़ाया ही, नए छोटे छोटे राज्य जीते, नए नए स्टेट जीते और जीत करके अपने में मिला लिया था। तो औरंगजेब तक आते आते, ठीक है, वो ज़्यादा उनका बाउंड्री, उनकी टेरिटरी ज़्यादा बढ़ गई थी। तो जब औरंगजेब की डेथ हुई तो डेथ होने की इसके साथ साथ कुछ जो राजपूती स्टेट्स थे, ठीक है, वो उन्होंने अपने आप को फ्री कर लिया। बहुत से जो राजपूत राजा थे वो तो मुग़ल की सेना में मनसबदार थे, ठीक है, हाई पोस्ट पे थे, ठीक है। तो कई बार ये दोनों साथ मिलकर युद्ध लड़ते थे दूसरे राजा के खिलाफ, और कभी कभी इनकी आपस की दुश्मनी जो है कि ठन जाती थी, ठीक है। दोनों में से कोई जब नहीं जीत पाता था तो एक दूसरे से ये लोग समझौता कर लेते थे, ठीक है, और जब डिफरेंट सिचुएशन होती थी तो ये एक दूसरे के दुश्मन भी हो जाते थे। तो राजपूत राजाओं की जहाँ तक बात किया जाए तो कुछ ऐसे स्टेट थे जो बाद में फ्री हो गए, वो पहले से ही फ्री स्टेट थे, बाद में मुगलों ने कब्जा किया था। फिर जब औरंगजेब की डेथ हुई तो इन्होंने अपना फिर स्टेट स्टेट क्या कर लिया, वापस इन्होंने रिटेन कर लिया। तो ये जो थे, ये सवाई राजा जय सिंह एक थे, इन्होंने जो है कि एक ये बहुत ही प्रोमिनेंट राजपूत रूलर थे, बहुत ही पावरफुल थे, बहुत ही शक्तिशाली थे। तो Eighteenth सेंचुरी के आसपास इन्होंने जो जयपुर था, ठीक है, उन्होंने बसाया था।
और जोधपुर हो गया, फिर आपका मेवाड़ हो गया, इस प्रकार के जितने भी ये राज, ये राजपूती स्टेट्स थे, धीरे धीरे इन्होंने अपने आप को क्या कर लिया तो फ्री करा लिया, ठीक है। राजा जो जय सिंह थे वो बहुत ही पावरफुल थे और उन्होंने क्या किया था कि एस्ट्रोनॉमी के लिए दिल्ली और जयपुर के आसपास बहुत सारी स्टडी सेंटर्स खोल रखे थे, ठीक है, वेधशालाएँ खोल रखी थी जिन, ताकि वहाँ पे ये जो, ताकि एस्ट्रोनॉमी के लिए और सेलेस्टियल सेलेस्टियल बॉडीज़ के लिए, एस्ट्रोनॉमी और सेलेस्टियल बॉडीज़ पे ये लोग रिसर्च कर सकें, इसके लिए व्यवस्था उसकी की गई थी, ठीक है। उसके बाद से आपकी हेडिंग है जाट, ठीक है। अब जाटों का नंबर आता है, तो ये जो जाट थे, ठीक है, इनका जो किंगडम था, जो जाटों का किंगडम, जहाँ तक जाटों की बात है, जाटों जाटों की जहाँ तक बात किया जाए, उनका जो किंगडम था ये बेसिकली हरियाणा में था, पंजाब में था और गंगा रिवर यमुना का जो दोआब दोआब एरिया था। दोआब का मतलब होता है ऐसी ज़मीन जिसके दोनों तरफ या वाटर हो, ठीक है, या जो दो नदी के बीच का जो एरिया हो, ठीक है, या तो दोनों तरफ पानी हो, बीच में ज़मीन हो, या ऐसा हो कि दो नदियों के बीच में, दो रिवर्स के बीच में जो लंबा चौड़ा एरिया हो, जो ज़मीन हो, उसको दोआब कहते हैं। क्योंकि ये जो दोआब होता है ना, वो बहुत ही क्या होता है, तो दोआब जो है कि बहुत ही आपका फर्टाइल होता है खेती की दृष्टि से, ठीक है, एग्रीकल्चर के पर्पज़ से बहुत ही फर्टाइल होता है। वहाँ पे खेती अच्छे प्रकार की होती है, क्रॉप जो होती है वहाँ पे अच्छी उगती है और प्रोडक्शन वहाँ पे ज़्यादा होता है। तो गंगा यमुना का जो दोआब था या राजस्थान का जो ईस्टर्न पार्ट था, राजस्थान का जो पूर्वी हिस्सा था, पूरब जो पार्ट था, वो हरियाणा और पंजाब, यहाँ पे जो है कि, ठीक है, जाटों का प्रभुत्व था। तो गोकुल नाम के जो व्यक्ति थे, जो राजा थे, उन्नीस सौ उनहत्तर में, 1669 में, ठीक है, इन्होंने जो है कि क्या किया, तो एक जाटों का राज्य स्थापित किया। फिर उसके बाद से भरतपुर, भरतपुर जो स्टेट था उसको स्थापित किया, एस्टेब्लिश किया सूरजमल ने, ठीक है। सूरजमल भी जाटों के बहुत बड़े राजा थे और बहुत पराक्रमी राजा थे, बहुत ही पावरफुल राजा थे। और एक और नाम जो मैंने लिया गोकुल, ठीक है, वो भी जो है कि उन्होंने भी जाटों की जो पृष्ठभूमि को मजबूत किया, बैक, बैकग्राउंड को मजबूत किया और जो जाट राज्य था उसको बनाने में बहुत बहुत महत्वपूर्ण भूमिका उन्होंने निभाई थी। उसके बाद से सेवनटीन सेंचुरी से ही जाट, जाटों के अंदर एक चीज़ भर गई थी कि हमको मुग़लों से मुक्ति पानी है और मुग़लों को हम अपना सुप्रीम लीडर नहीं मानेंगे। तो सेवनटीन सेंचुरी से प्रयास तो होने लगे थे, लेकिन जो सक्सेस इनको मिला वो सेवनटीन सेंचुरी के लास्ट में मिला और फिर Eighteenth century जब शुरुआत हुई तो सक्सेस उनको मिलते मिलते जाने लगा, ठीक है।
उसके बाद से तो उस टाइम जो सिस्टम था मुग़लों के टाइम, एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, वो भी इसी से कनेक्टेड है। तो मुग़लों के टाइम जो सिस्टम था टैक्स वसूलने का, ठीक है, जो भी ज़मीन पे खेती वगैरह की जाती थी, प्लांटेशन एग्रीकल्चर वर्क जो भी होता था, उसी से इनका रेवेन्यू कलेक्ट होता था और उसी उसी से पैसा मिलता था, ठीक है। पैसे के रूप में भी लगान लिया जाता था, टैक्स लिया जाता था। और जो फसल किसान उगाते थे, जो क्रॉप्स किसान उगाते थे, उसका कुछ हिस्सा सम्राट को मिलता था। लेकिन सम्राट वसूलते नहीं थे, उसकी वसूली जो है कि सम्राट के ऑफिसर्स किया करते थे, ठीक है। तो उस समय मुग़लों के समय ज़मींदारी सिस्टम बहुत ही प्रबल था, बहुत ही एक्टिव था। तो जो ज़मींदार होते थे, ठीक है, कभी कभी ज़्यादा लगान वसूलने के चक्कर में प्रजा पे अत्याचार भी किया करते थे, लोगों को सप्रेस भी करते थे, उनका शोषण भी किया करते थे, उनको एक्सप्लॉइट भी किया करते थे, ठीक है। तो इस ये ये, ये चीज़ जो है कि बहुत प्रबल रूप में था। तो इस चीज़ ने जो गरीब किसान जाट थे उनको इंस्पायर उनको इंस्पायर किया, ठीक है, अपने एक अलग कुछ करने के लिए। और जो जाट ज़मींदार थे उनके मन में एक इच्छा जगी कि हम हम लोग का एक हम लोग का एक अपना अलग स्टेट हो। तो ये जो इनकी मंशा थी, जो इंटेंट था अपना अलग स्टेट हो, उसके लिए उनको फिर राजपूतों से, कुछ कुछ राजपूतों से और अफगानों से और मुग़लों से बहुत कॉन्फ्लिक्ट लेना पड़ा, बहुत संघर्ष करना पड़ा, ठीक है। तो जब बात यहाँ कॉन्फ्लिक्ट की आती है तो उनको बहुत सेक्रीफाइसेस भी करनी पड़ी। उसके बाद से चूड़ामन, एक और आपके जाट राजा थे, बहुत पावरफुल थे, बहुत पराक्रमी थे और इनका भी नाम जो है कि बहुत गोल्डन लेटर्स में लिया जाता है जब Jat kingdom की बात आती है तो। तो चूड़ामन ने भी कंट्रोल किया क्या, तो दिल्ली का जो वेस्टर्न पार्ट था चूड़ामन उसको कवर किया, वहाँ पे एक अपना Jat kingdom बनाया। उसके बाद से जो है कि आगरा आगरा पे भी उनका कंट्रोल रहा। बदन सिंह, ठीक है, जो ये चूड़ामन के भतीजे थे, नेफ्यू थे, चूड़ामन ने भी जो है कि जय सिंह के साथ मिलकर के या उनकी दोस्ती लेकर के Jat kingdom को बनाए रखा, ठीक है। उनके भी नेतृत्व में, लीडरशिप में जाट जो है कि मजबूत सेना बना गए और जाट काफ़ी पावरफुल होते जा रहे थे और दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की कर रहे थे, अपनी सेना, अपनी आर्मी बढ़ा रहे थे, अपनी सेना बढ़ा रहे थे, अपने पावर को बढ़ा रहे थे, अपने हथियार बढ़ा रहे थे, ठीक है, और और भी चीज़ों को जीतने का प्रयास कर रहे थे। उसके बाद से आता है, ठीक है, तो चूड़ामन की अगर बात किया जाए तो चूड़ामन को, ठीक है, भरतपुर जो राज्य था उसका रियल फाउंडर भी माना जा सकता है, ठीक है। ये बहुत ही बहुत ही पावरफुल और बहुत ही बड़े एक राजा थे जाट।
तो ये जो नाम मैंने लिए हैं, सूरजमल हो गया, फिर चूड़ामन हो गया, ठीक, गोकुल हो गए, इन्होंने कि Jat kingdom को स्थापित करने में, स्टेब्लिश करने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। बदन सिंह भी जो थे, ठीक है, इनके बाद के जो राजा है बदन सिंह, उनकी भी काफ़ी कंट्रीब्यूशन है Jat kingdom को खड़ा करने में। देखिए, उस ज़माने में किंगडम खड़ा करना और अपना नया राज्य बनाना, ये ये जो है कि बड़ी बात नहीं थी। बड़ी बात थी कि जब एक किंगडम आपका बन जाए, जब आप एक स्टेट के राजा बन जाएं, तो फिर बाहरी अटैकर से, दूसरे राजाओं से अपने किंगडम की रक्षा कैसे किया जाए, प्रोटेक्ट कैसे किया जाए, ये बहुत इंपॉर्टेंट और बड़ी बात थी। तो उस टाइम कोई भी एक राजा अपने से छोटे या बड़े राजा पे अटैक कर देता था, ठीक है, उसको हरा करके उसकी ज़मीन कब्जा कर लेता था, ठीक है। वो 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 जो राजा हार हारता था, वो राजा या तो मारा जाता था या तो अपना राज्य छोड़ के भाग जाता था। तो उसका पैलेस हुआ, उसका महल हुआ, ठीक है, उसकी सेना हुई, उसकी सारी रुपए पैसे हो गए, उसके खजाने हो गए, ठीक है, उसके रिसोर्सेज हो गए, ये सारा जीते हुए राजा का हो जाता था। तो राजा बनना, एक किंगडम बनाना तो कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन उसको बाहरी लोगों से सुरक्षित रखना, ऐसा थोड़ी कि आप किसी पर अटैक करें तो आप ही कोई अटैक नहीं करेगा। उस टाइम यही तो चलता था, छोटे छोटे राज्य हुआ करते थे, पहले राजा होते थे, फिर कई लोगों पे कब्जा कर लिया, कई स्टेट्स पे कब्जा कर लिया, तो उनको सम्राट कहा जाता था, महाराजा धीराज कहा जाता था, चक्रवर्ती सम्राट कहा जाता था, ये टाइटल दिया दिया जाता था उनको। तो अपना राज्य बढ़ाने के लिए, अपना रुतबा बढ़ाने के लिए, अपनी शान बढ़ाने के लिए अटैक होते रहते थे, ठीक है। राजपूत मुसलमानों पर अटैक करते थे, मुस्लिम राजपूत पर अटैक करते थे, जाट मुस्लिम पे अटैक करते थे, वो इन पे अटैक करते थे। तो ये चीज़ें चलती थी इस जब उस ज़माने में ये सब चीज़ें कॉमन थी। सारा पावर का गेम था और रिसोर्सेज पे, पावर का गेम था और रिसोर्सेज पे कब्जा करना था। जो जितने ज़्यादा रिसोर्सेज पे कब्जा कर लिया, जितनी ज़्यादा ज़मीन पे कब्जा कर लिया, ठीक है, फिर उसके उतने ज़्यादा कलेक्शन आते थे, उतने ज़्यादा टैक्सेस आते थे, क्योंकि तब खेती होती थी, अच्छी खासी होती थी और उससे एग्रीकल्चर से रेवेन्यू आता था। और अगर ज़मीन के नीचे लोहा मिल गया, तांबा मिल गया, चांदी मिल गई, सोना मिल गया, तब तो कुछ पूछना ही नहीं था। तो आजकल रिसोर्सेज जितने इंपॉर्टेंट हैं, उस ज़माने में भी रिसोर्सेज इंपॉर्टेंट थे। और सारा जो मारकाट होता था, सारा जो वार होता था, जो लड़ाई होती थी, वो रिसोर्सेज पे कब्जा करने की होती थी और अपनी शान के लिए कि हम कितने बड़े राजा हो जाएं, ये भी उसमें एक चीज़ बात थी। अब आते हैं सिख स्टेट।
सिखों का
तो सिखों ने अपने लिए अलग स्टेट कैसे बनाया, आइए इसको हम जानते हैं और थोड़ा डिटेल में जानते हैं। जब औरंगजेब जिंदा था, औरंगजेब का जब शासन था, जब वो रूलर था, तो उस उससे पहले भी जो है कि सिख सिख जो है कि यूनाइट होने शुरू हुए थे और उन्होंने मन बना लिया था कि हमको अपना ये अलग जो है कि एक सिख राज्य चाहिए, एक हमारा भी किंगडम हो जहाँ सिख लोग हों। और सिखों ने अपनी आर्मी भी बना ली थी। गुरु गोविंद सिंह जो उनके दसवें गुरु थे, ठीक है, गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ बनाया था।
खालसा का मतलब होता है खालिश यानी शुद्ध, तो वो प्योर सिख थे, ठीक है, शुद्ध रक्त वाले सिख थे। और खालसा का संगठन उन्होंने सिखों को लड़ाकू कौम बनाने के लिए किया था। जो सिख थे और जो स्पेशली जो गुरु गोविंद सिंह द्वारा ट्रेंड थे, ठीक है, वो लड़ाई में अच्छे माने जाते थे, उनको सारे दांव पे चाहते थे, वो प्योर लड़ाके थे, वॉरियर्स थे वो, ठीक है, जी जान लड़ा के लड़ते थे। तो सबसे ज़्यादा प्रोसिक्यूशन सिखों का अगर किसी ने किया था तो वो औरंगजेब ने किया, ठीक है। औरंगजेब पागल शासक था, वो कट्टर था, ठीक है। उसकी सोच ये थी कि भाई पूरे इंडिया पे इस्लाम लागू किया जाए, इस्लाम को अप्लाई किया जाए। बाकी जो मुग़ल एम्परर थे, जैसे अकबर हो गया चाहे शाहजहाँ हो गया, अकबर को कहा जाता है कि वो काफ़ी लिबरल था, लेकिन सबसे ज़्यादा जो उसमें क्रूर शासक था, जो सबसे ज़्यादा दो जो क्रूएल था, वो औरंगजेब था। औरंगजेब के समय में बहुत सारे हिंदू मंदिर टूटे, हिंदू मंदिरों को तोड़ा गया, ठीक है, और उसके जगह पे मस्जिदें बना दी गई, ठीक है। तो उससे, उस पागलपन का मुकाबला करने के लिए, उस सोच को हराने के लिए गुरु गोविंद सिंह जी ने कमर कसी और खालसा पंथ को बनाया। तो मुगलों को सबसे ज़्यादा टक्कर अगर किसी ने दी तो सिखों ने दी, ठीक है, सिखों के बाद मराठों ने दी। तो गुरु गोविंद सिंह जो है कि लड़ते लड़ते, उनसे संघर्ष करते करते गुरु गोविंद सिंह को इसने जो है कि मरवा दिया था, लाल किले पे इसने फांसी लगवा दी थी। तो वो एक गुस्सा पनपा सिखों में बदला लेने के लिए, सिख वहाँ से भी मोटिवेट हुए कि उन उनको पहले से तो अपना एक राज्य अलग किंगडम चाहिए था, एक अलग जो है कि पंजाब, पंजाब को ही वो एक, एक आज आज के ज़माने में उसको पंजाब कहते हैं, ठीक है। तब हो सकता है तब कुछ नाम और हो, कुछ अन्य नाम से बुलाया जाता हो। तो एक तो पहला ये था कि उनको अपना एक अलग किंगडम चाहिए था। दूसरा, जो मुग़ल ने उनका प्रोसिक्यूशन किया, जो अत्याचार किया, उससे उन उनको वो नेक्स्ट लेवल पे चले गए, मोटिवेशन मिली अपने सपनों को पूरा करने के लिए, ठीक है। उसके बाद से सिखों ने अपने आप को यूनाइट शुरू यूनाइट करना शुरू किया और सबसे ज़बरदस्त ये जब यूनाइट हुए तो महाराजा रणजीत सिंह के नेतृत्व में, उनके लीडरशिप में ये सिख ज़्यादा दूर तक गए, ठीक है। पूरा पंजाब, उसके बाद से पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान, ठीक है। आज के मॉडर्न के हिसाब से बात किया जाए तो पूरा पंजाब, क्योंकि उस टाइम तो बटा नहीं था, बंटवारा तो हुआ नहीं था, ये उससे पहले की बात है। तो पूरा का पूरा पंजाब और पाकिस्तान, जो आज पाकिस्तान वो भी हिस्सा मिला लीजिए, और अफ़गानिस्तान को भी आप मिला लें। अफ़गानिस्तान के कुछ हिस्से तो नहीं उनके कंट्रोल में थे, लगभग हिस्सा उनके कंट्रोल में था।
65 परसेंट के आसपास हिस्सा महाराजा रणजीत सिंह के कंट्रोल में था। तो इन तीनों को अगर मिला लिया जाए, जितनी ज़मीन आप सोच सकते हैं, जितनी ज़मीन मिलाने पर तैयार हो रही है, उस पर महाराजा रणजीत सिंह के नेतृत्व में सिखों ने एक एक करके विक्ट्री हासिल की, जीत प्राप्त किया और एक बहुत बड़ा, ठीक है, बहुत पावरफुल सिख एम्पायर बनाया। ठीक है, पंजाब के इधर वो नहीं आने पाए क्योंकि अंग्रेज़ों से उनकी कॉन्ट्रैक्ट हुई थी, संधि हो गई थी। तो उसके अनुसार जो है कि ये इधर जो है कि अमृतसर के इधर वो, यानी कि आपके यूपी बिहार के तरफ या दिल्ली की तरफ वो नहीं आ सकते थे, उधर जितना चाहे बढ़ जाएं। तो ईस्ट साइड में बढ़ने से अंग्रेजों ने उनको रोक दिया कॉन्ट्रैक्ट करके, संधि करके। तो रणजीत सिंह वेस्ट में बढ़े, वेस्ट में जैसे बढ़े तो पंजाब, उसके बाद से फिर पाकिस्तान, फिर उनका अफगानिस्तान, ठीक है, इन्होंने कब्जा कर लिया था। और रणजीत सिंह के नेतृत्व में, ठीक है, सिखों ने ऐसी सेना बनाई थी जिसको उस टाइम बहुत से हिस्टोरियन ने ये भी कहा था कि एशिया की सबसे पावरफुल और सबसे परफेक्ट वो आर्मी थी। ठीक है, और उस आर्मी को डायरेक्ट लड़ाई भी लड़नी आती थी और गुरिल्ला टेक्निक से भी वो लड़ाई लड़ती थी। गुरिल्ला टेक्निक किसको कहते हैं? तो छापामार युद्ध को कहते हैं। छापामार युद्ध क्या होता है कि छिप करके वार करना, ठीक है, दुश्मन को जाल में फंसा करके, ठीक है, वहाँ आप दिखाई नहीं देंगे, दुश्मन सामने से आ रहा है, दुश्मन को नहीं पता कौन कहाँ छिपा है, कब कौन सा हथियार आ जाए, कब कौन सा टूट पड़े, ये उनको नहीं पता है। छिप करके जाल में फंसा करके अटैक करने की जो रणनीति है उसे गुरिल्ला वॉरफेयर कहते हैं, गुरिल्ला टेक्निक उसको कहते हैं। यही गुरिल्ला टेक्निक शिवाजी को आती थी और मराठों ने इसी गुरिल्ला टेक्निक के दम पर मुग़लों की नानी याद दिला दी थी और मुग़लों को काफ़ी तंग किया था और कई किले जो है कि शिवाजी और उनकी सेना ने जीते थे और अपना भी राज्य उन्होंने स्वतंत्र करा लिया था। आगे आप उनके मराठों के राज्य के बारे में भी पढ़ेंगे। 1709 या 8 में, ठीक है, आपकी बुक में 8 लिखा है, कभी किसी किसी बुक में 9 भी मिल जाएगा। 1708 या 1709 में, ठीक है, जब वो औरंगजेब की डेथ हुई, उसके बाद से जो खालसा पंथ था, खालसा पंथ ने बदला लेने की कसम खाई और उसने वो राइज हो गए और रिवोल्ट कर दिया, विद्रोह कर दिया, ज़बरदस्त विद्रोह किया अंग्रेजों के खिलाफ, ठीक है। तो उस टाइम जब विद्रोह किया था खालसा पंथ ने, खालसा के लोगों ने, ठीक है, अपने गुरु का, गुरु की मौत का बदला लेने के लिए, तो जो लीडर थे उस टाइम वो थे बंदा बहादुर, ठीक है, लक्ष्मण सिंह देव इनका असली नाम था, लक्ष्मण सिंह देव इनका असली नाम था, लेकिन उनको बंदा बहादुर टाइटल दिया गया था। तो बंदा बहादुर के नेतृत्व में, ठीक है, एक शक्तिशाली सेना के साथ रिवोल्ट कर दिया, विद्रोह कर दिया सिखों ने, ठीक है। विद्रोह बहुत हद बहुत हद तक कामयाब भी रहा, और मुग़लों की नाक में दम करने के लिए, उनकी नानियाँ दिलाने में ये बहुत सहायक भी रहा, ठीक है। लेकिन 1715 में बंदा बहादुर को पकड़ लिया गया, कैप्चर कर लिया गया और उनको 1716 में मार दिया गया दिल्ली में। उनको कैसा मारा गया इसके बारे में किताबों में बहुत कुछ बातें लिखी हैं। यहाँ तक बताया जाता है कि इनके शरीर से चमड़े को काट काट कर निकाला गया, चिमटी से चमड़े को काट काट कर निकाला गया। इनसे कहा गया कि आप इस्लाम कबूल कर लीजिए, लेकिन इन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया, ठीक है। अब पूरे रास्ते काम होता रहा उनके साथ, ठीक है। बहुत दर्दनाक तरीके से तड़पा तड़पा के इनको जो है कि मारा गया। बहुत सी बुकों में बात लिखी है, ठीक है। कई बुक कई प्रकार की बातें लिखती हैं, कुछ बुकें ये बातें भी हमको बताती हैं, ठीक है। और 1800 के बाद जो है कि सिख सिखिज़म बहुत ज़बरदस्त फैला और आपको मैंने पहले बताया कि महाराजा रणजीत सिंह के कुशल नेतृत्व में, ग्रेट लीडरशिप में जो सिख थे वे पंजाब और पंजाब के बाद से कश्मीर का कुछ हिस्सा और फिर आपका अफगानिस्तान और आज का पाकिस्तान इन्होंने ये जीत लिया था। अब अगला जो आपका है स्टेट्स, फ्री स्टेट या Autonomous स्टेट, वो है मराठास के बारे में। वीडियो बहुत लंबी हो रही है तो इसके सेकेंड पार्ट में हम बात करेंगे मराठास किंगडम की, ठीक है, और बंगाल के नवाब्स की, अवध के नवाब्स की, और बाकी हैदराबाद के नवाब्स की, और बाकी जो भी आपके बुक में इस बचा हुआ चैप्टर है उसको हम लोग, बचा हुआ जो हिस्सा है उसको हम लोग बाद में देखेंगे। अगर आप मेरे एक्सप्लेनेशन से संतुष्ट हैं तो वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए, दबा के शेयर करिए, दबा के लाइक करिए, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करना भी आप मत भूलिए। आप लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, हमें मोटिवेशन मिलेगा और हम ऐसे ही आपके लिए, आप, आप सब स्टूडेंट्स के लिए फ्री में वीडियोस बनाते रहेंगे।